तो यह है मेरा अहुजा ब्राइंट का एमिली फायर देखिए इसका पावर स्विच अन ओफ है यहां पर अन हो गया है अगे देखते हैं इसका है दोस्तो नमस्कार आप सब कैसे हो आई होप कि आप सब अच्छे होंगे आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ अहुजा ब्रैंड के तरफ से जो एमिली फायर है जो मैं यूज करता हूँ अपने डीजे के लिए अपने टेंट हाउस के लिए उसके बारे में मैं दिखान बने रही हैगा चलिए बिना लेट की है वीडियो को स्टार्ट करता है और आपको दिखाते हैं के मिली फायर मेरा कैसा है आप लोग देखके कमेंट बॉक्स में जाकर बताएगा कि कैसा लगा आप लोग का इमली फायर का उपर कहीं सा जो उपर के साइट से दिखता है इस एक आदमी के तो बस के बात नहीं के कहीं उतारता है चलाता है इसमें दो आदमी लगते इसलिए दोनों साइड हैंडल दिया हुए है आप खाड़ा के उठा सकते हैं और उपर से उठा सकते हैं तो यह देखिए अहुजा ब्रेंड के तरफ से है इसका मोडल नमर है एस पी यह जार वार्ड पावर शूपर पावर एमलिफ है इसका और इसका बहुत काफी अच्छा तरीका से चलता है दो टॉप या इस पर तीन टॉप बजा सकते हैं जो चार्चर सुवार्ड का फिकर इसका में वोलियूम है जो दिया हुए इसमें ज्यादा कुछ वोलियूम नही रखते हैं यह तो चाहें तो आप होरण बजा सकते हैं दोनों में से किसी एक में सेलैक्ट कर लिजी अगर बोक्स में बजाना चाहते हैं तो बॉक्स की सा धवर बजाते हैंके होरन में सब कुछ देता है datun eh तो रिसेट का बटन है जो अगर एमिली फार की कभी ऑफरलोड हो जाए या कोई प्रब्लम हो जाए तो बाटम को रिसेट कर लगे उसके नीचे पामर स्विच और फॉन का बटन हभी है और उपर देखिए और ब्रेंड का लोबो लगा हुआ है एमिली फार विल्कुल नया ही है यह मैं इसको अन्बॉक्सिंग कर चुका था पहले ही कभी के लिकिया था इसलिए सब्चार साज करता है लेकिन थोड़ा पहएं नहीं है जो क्या होता है फैन जो मशीन को ठंडा करता ह वह पैन इसके अंदर नहीं है यह कुछ प्रोब्लम है नहीं ज्यादा कुछ मैसीन को ऐसे अहुजा को ब्रेंड के तरफ कहता है कि फैन नहीं है तो फिर भी कोई प्रोब्लम नहीं देखिए यह ओभर लोड का स्विच है जो ओभर लोड होगा तो स्विच नीचे गिर जागा और बैटरी का आउटपूट इनपूट है जो सो भोल्ट इनपूट करेगा जो बैटरीक्स आप चलाना चाहेंगे तो चल सकता है यह सुच दिया हुआ है दूसों भोल्ट एमभी भोल्ट यह कुछ है इसके बारे में तो ज्यादा ख्याल नहीं है पर हां नीचे भी 48 वोल्ट डीसी के बैटरीक्स से आप चला सकते हैं 70 वोल्ट 100 वोल्ट और उसके नीचे दिया हुआ है होरन बजाने के लिए और बॉक्स बजाने के लिए सुच दिया है वे जो वायर निकला हुआ है मैं अपने से खुद से लगाया हूं क्योंकि बार बार उसको खोलना और कसना अच्छा नहीं होता है नय मसीन है इसलिए मैं निकाल दिया है बाहर वार और उसमें जोड़ेंगे एक पीला वायर है जो कॉमन का है ब्लैक वाला और एक है 70 वोल्ट का होरन बजाने वाला है जो दूर साइड में लंबा होरन बजाना होगा तो काम आएगा इसके बाद टू ओम और फोर ओम बॉक्स के लिए निकाल द टूरा है इस यहां कुछ जाली को काम करता करता है और कुछ इस तरह रहा है ना है रायो देख सकते हैं तो इस इस पर एकीन है इस पर विश्वास है कि अच्छा चलता है और अच्छा ही चलेगा इसलिए मैं इसको छुच किया आप लोगोग्स देके कोमेंट बोक्स में बताएगा कैसा रहा है यह मेरा एम्ली फैर और चलता है इसका इस पर लोबो में अलग से लगवाया हूं पिछला वीडियो में आप देखे होंगे इस इसका लोबू में बनवाया था और लगाया हूं तो ज्यादा कुछ तो है नहीं बस एही है मेरा एमली फैर 1000 वार एस पी ए जो की हुज़ा व्रैंड के तरफ से है इसी को मैं उज़ करता हूं और अपने डीजे सेट अप के लिए टेंट के लिए चलाता हूं मैं अलग से लगवाया हूं लोगो जो कब्या डीजे सौंड जो मेरा ठेकरेशन के नाम है उस नाम से लग मैं लगवाया हूं तो बस ज्यादा कुछ तो नहीं है इस वीडियो में बस इतना ही है अप इमली चलिए इस एमली फैन में भी हम लोग पामर देखे देखते हैं कि कै इंडिकेट कर रहा है बटन जो पावर ओन कर दिया हूं तो स्वीच का है काफी अच्छा एक ट्रेक्ट्टी दिखता है जब बचता है तो इसका में इंडिकेटर भॉलियम जो होता है काफी आप डाउन करता है चारा कुछ दिखता है बहुत दोस्त कैसा लगा मेरा वीडिय से रिलेटेड वीडियो लेकर आऊं इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे तो चलिए फिर मिलते हैं किसी अगले ब्लॉक में अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिन जैभार।